दोने पासों दुखियाओ दोने पासों दुखियाओ दाधा स्वामी बच्पन में एक बात शुना करते थे दुखों के हूं से मैं जाना मैं दुखी मैं जाना मैं दुखी दुख सुआया जग को ठेचर के देखे करकर ये हुआ कभी सामने बताया है कि दुनिया में कोई भी सुखी नहीं है और मैं 1956 से जब से हुदूर भागाफ्टी जी के चर्णों में आया उनको देखा उनके पास में जो आता था दुखें ही आता था जो चिछी आती थी को भी दुखें ही आती थी किसी ने महाराची से कोई एकादा होता था हुदारों में जो महाराची से उभ्यास की बात करता था जहां कोई वाकिन सब दुखी आते था, बस समय लिए, लेकिन कभीड साहब ने यहाँ यह नहीं बताया कि दुनिया दुखी क्यों है, यह नहीं बताया, सारा पढ़ लिया, सिर्वे अपने कहा कि संद सुखी मन जीते हो, संद से यह सुखी है कि उन्हें मन को समझ लिया और वो मन के सुनाता हूं, वो हमारे दुखों का करन बताते हैं कि हमारा करन क्या है, हम खुद ही दुम्ने बाद, हम अपने दुखों के खुद ही दुम्ने बाद हैं, मेरी बाद को बहुत बहुत से सुनते रहना, उस अकाल पुर्ष नहीं, जा दूसे शब्त मों कहूं, जिसमें यह करता कुछ है, तो अकाल कुछ नहीं है, करता कुछ और है, अकाल कुछ और है, अकाल कुछ कुछ नहीं करता, उसने हमें पूरन रूप में बनाया है, उसने हमें अपने रूप में बनाया है, हमारे श्रीर में पास तर्तव है, रित्वी है, जल है, अगनी है, वाई हो है, अका हमारे श्रीर में पाँच ग्यान इंद्रिया हैं, हमें क्या मिला मानर्चेत्रबुद्र को भी दिया, हम चौदा अतला संपूर्ण हैं, येकिन फिर भी हम दुखी हैं। महापुशों ने हमारे उपर करिपा की और उन्होंने बताया कि ये पांच नाम ले लो भई, वो पांच नाम लेते हैं, कि इनका सिम्न करो, तुम्हों का त्यां करो, तुम्हें कोई तक्लीफ नहीं होती। लेकिन पांच नाम जिन्हों मेलिया, जब एक नाम जिन्हों मेलिया, ये नही सम्न करती। इसलिए संपूने दुखी होकर जय क्या शम्त मिलनिका, आप भी पढ़ाँ हैं ये शम्त, मैं आ अपकी बासमुद रहता हैं। निकालो शम्द दो, अलाम से दो, सुनना, इन्होंने दो लाइने चार पड़ी उस शम्द की, छोटे लाजी में, दुख सुखा को इमें दाता, ते री है ये भूर सम्द, तुमारी अपड़ी गर, ते तो सुनो मेरी बाट को, तो उस गर में पेचे सूछते रहते हो, कभी सास बहू के प्रतीक अंशोचती है, जब आप बेचे के प्रतीah, जब बाप के, हैना, कोई प्रोस्षी के बारे में कुरा सोचता है, क्या तुम समिझते हो कि जो तुमने विजार गिया अपने मन में उसका असर नहीं होगा वो अगाश में जाता है और फिर वापस आता है बबब की जी महाराज रहमें समझाया कि तुम्हारे मन में पहुत बड़ी ताकत है अब तुम उस ताकत को ये समझो कि तुम रात को सो जाते हो, तुम रात को सो जाते हो, तुम रात को सुखने में सब कुछ देखते हो, पूरी दुनिया देखते हो, खाते भी हो, पीते हो, हजते भी हो, नाजते भी हो, सब कुछ करते हो, लेकर तुम जो सोय हुए हो, तुम कौन कर रहा है, तुमारा मन कर रहा अगर सोते समय आपको नीज में शुक्रे में तुम्हें अपने मन का कोई घ्यान नहीं है और फिर भी तुम्हें तुम्हें में तकलीब भी होती है कोई कुए में कर जाता है कोई चोट लग जाती तो उसको तकलीब होती है और नहीं होती है शुक्रे में तकलीब होती है तो क्या उसका अफर नहीं होगा? यह कर्म है, यह ख्याल की फिलस्पी है. आप अपने मन की ताकत को नहीं जानते, आपके मन में बहुत बड़ी ताकत है लेकं तुमने उसको अपना ही पिश्वन बढा लिया है, अपने ख्यालों से, तुमने अपने आपको ही इस मन से, मैंने इस मन की साथ खेला है, मैंने इस मन को समझा गब जब मोझी एन देश दिया कए बेटे उने कोई किताब नहीं पढ़नी, तुमने केबल अपने मन की किताब पढ़नी है. जब मैंने मन की गताप पड़ी तो मुझे पता रगया, ओंको मिन divorce, जीकुन तो मन पर ये धारत है, ये सारे दुनिये मेरे अपनी मन के दीर है, मैं जो चाहूं मन के से कर सकता हूं, देख सकता हूं, शुन सकता हूं, यह सारा मन का खेल है तो दार्टार जया जी जुम्मेधारी बताते हैं के ऐ इंसान तु किसी को दूष् मत दे तु अपने दुखों का आप जुम्मेधार हे परमभ्याजी महराज को दातर जया जी ने लिखा क्या डिका अधेश्तिया तू तो आया नार्दही में तन्ध कीर का भेशा दुखी जीव को अंगरगा के देजा गुल के देशा तीन ताप से दीव दुखी हैं निबल अबल ग्यानी तेरा काम देया कावाई नामदा में देता ने हम तीन दुखों से दुखी हैं अपने श्युक्त की शंती को बरबात कर दिया, नाज्याइद बरबात कर दिया, ज्यादा बच्चे पैदा कर लिये, थो दुखी तो होंगे, बारन कुछ नहीं हो डा, दुखी होंगे, शाधिया नहीं होती, तो तु किस ने किया? तुम्हारे अपने भीशे भूब ने किया तुम्हारा मन अब्योंद न हो जाएगा तुम्हारा मन चंचन हो जाएगा तुम कभी कहीं भागोगे कभी कहीं दुखा है दुखे arguments आप डोडे होएं जबके सहरे काम तुमने अपने मन को कुजोर कला के किया और तुमारा मन तुमारा साथ ने दे रहा और तिस्टा हमें अपना ग्यान नहीं कि मैं कौन हूँ मैं कौन हूँ इसलिए तुम बाब कीजी महालाज के दवार में बैठे हो बात को समझो किसी को दोश्त मत दो कभी कहते हैं बगवान ने हमारे साथ जुरू कर दिया कभी कहते हैं किसी ने जुरू कर दिया कोई तुमारे साथ जुरू करने वारा नहीं है ए इंसान तेरा मन ही तेरा मित्र है तेरा मन ही तेरा दुष्पन है तुम इसको दे बाकि कोई गं मत कर अपने मन की रखी कर ले, महां पुशुर का मन के साथ कपटी खेलो, सुबा शाम कपटी खेलो इसको हराओ, पकड़ो की दिर भाग रहा है, तब जाकर तुमारे जीमिन बदर जाएगा, औरना तुमारे जीमिन कभी नहीं बदरेगा, कितना मजी नाम सिमिर करो, जो ज्यादा भी शही आदमी है, वो नाम सिमरें करेगा, तो और ज्यादा कामी बन जाएगा, अगर उसके इंदर बहुत ज्यादा कामना है, वो कामना बर जाएगी, अगर उसके इंदर इश्या ज्यादा है, तो इश्या बर जाएगी, अगर उसके इंदर लोब है, तो लोब ज्यादा बन जाएगा, नाम जबना है तो केवल इस ख्याल से जबो, ऐ मालक मैं तेरे नाम की सिमन कर रहा हूँ, मेरे अंदर से जारिये बराईये, निकल जाए, ओ निकल जाए, केवल इसलिए नाम का पहले सिमन करो, मन का हुद्रा सफ कर, जाना के याने के लिए, ध्यान गैनों का हट अना, उसको पाने के लिए, केले दुनिया की बताए है, छोड़ो। अपने आपसे बात परो, तुमारा कल्याम हो जád जाएका, अब दाता लिया जाज हूं, pests बता रहे हैं और दादा द्या कहते हैं को सुना। कोई दुख सुखका नहीं दादा तेरी है भूर सबूर। यह जो शब्द है यह दादा द्यां जी महाराज जी बाप अफीड जी महाराज को लिखा था। क्यों लिखा। वह भी महाराज देता। पिता जी रिटायर होके गाउं आ गये। जब आदमी गाउं में रिटायर होके आए गये दो बहुत दिवों के बाद हैं तो गाउं बादेन उसको मूह नहीं जाना देगाते। शिकेते करते हैं। तो उनके पिता जी को दोगों ने दरा दरा सेतन करना शुरू कर दिया। युकि सबादम की समाना हुआ था जुमीन समानी वी तादरी महराज को अपने कुछतर को दादा दिया जी दिखिते। के लेता ऐसे ऐसे हो रहा है, जम्हीं क्या करूं मैं तो दुखी हो गया यहां आकर। तो बापाजीन ने आपने खुशनी कहा उन्होंने वही चिछी अपने सत्रू डाता जया जिवारस को नहीं दिए कि वही बताएं क्या करूं ने तो उन्होंने उनके उस चिछी के जवाब ने ये लेटर लिखा हुआ है ये इस किताब ने दाकर जाजीन शुनों वो कहते हैं तुम्हारे दुखों का कोई और जुम्मेदार नहीं है तुम जुम्मेदार हो, तुम्हारा खाना मिगड़ गया, तुम्हारा देखना मिगड़ गया, तुम्हारा बोलना मिगड़ गया, तुम्हारा सुनना मिगड़ गया, तो तुम्हारा दुप तो पैदा होंगे ही, कोई बच नहीं सकता ये दुखों को पैदा करने वाले करन है क्या कहा मैंने सुनो कोई दुख सुख का नहीं दाता तेरी है भूल सब कर्म अपने करते हैं अनबूल और प्रदीगूल सवरा ही कर्म तुमारे सुख का कारण है और तुमारा ही कर्म तुमारे दुख का कारण है अब ये कर्म क्या है ये मैं खोड़ कर बताऊंगा अगले सर्षान्ग है कौन सा कर्म दुखी करता अब हो मैं अगरे साथ सब्सक्राइब क्योंकि फिर टाइम बहुत हो जाएगा, 8 वजे तक टाइम है, इसलिए तम्हारा इस सब्सक्राइब बबफ कीजी महाराज ने अपने अंतन जिठी में जो उन्हें पिट सुर्विसे उनीसो कसी में लिखी, अगस्त के वहिने में, उन् आइ इसान, बात को तोर से सुनना, ए इसान तु नाम नाम जब चाहे नाजब, लली शब्त, वह पाजे ने पूछा जाएगा, कितनी माला फेडी, कितना नाम जबा, वह अलग कल है, वह कल बताऊंगा, वह अलग जीमन है हमारा, वह कर्म से उपर है, वह कर्म में नहीं आता वह अंदर की बात है, वह भी मैं खोलूगा कल, बसाखी के दिन, तो जो कुछ भी हमारे कर्म हैं, तुमारा मन तुमारे से करूप रहता है, और तुमारा मन का किस से है, तुमारा मन बनता है तुमारी खुड़ाक से, तुमारी खुड़ा कहां से हती है, तुमारी खुड़ा छीक रहेगा अगर 400 कि इसी की ऐठ रूखा किया है काम तो लाए दूत में पानी डाड़ा है और जो कैने करते हैं देखो कुछ नहीं क्या करते हूँ कि इसे सुकी होके, इतने हस्पिचल खुल गया है, नहीं नहीं ब्रमारियें निक्त रही है, हमने बच्छल में कभी सुना नहीं था कि कोई प्लाट प्रेशर भी होता है, कोई शूगर होती है. हमारे पुछु सौस साल देख सुझीए, अब शुंची साल में पुछास साल में फ्रॉचुती हो जाती है, कार्ण क्या है? कि हमारी रहने ठीक नहीं है यह कहा इसलिए कहा दाता ज्याले कोई नहीं सुख दुख का दाता कर्म ही करते हैं तुम्हाइप पैदा देते हैं और कर्म ही तुम्हें दुख देते हैं पैसा करोगे पैसा बनोगी। कर्म जो किया है अंत में बोगना बाद ये नहीं नहीं लिखा कि नाम जो करांगे अंत में पार हो-जाओगे। वो नाम और है तो ये नाम नहीं के वैट के नाम राम के लिये स्ते ताल पे फेली। कर्म की परदान ताकि क्या नहीं तुझ को समझ ना कर्म से अनंद है और कर्म ही है स्कूल सब कर्म परदान विश्व कर रखा जो जस कीना ते सर्सव फल चक यह लिखा है ना इस वार को समझो जादा द्याज में तुझे ही कह रहे हैं सो महाम पुर्ष के रहे हैं कि तुम्हार कर्म तुम्हार इनके आएगा कर्म तुम्हार ने लिखा कि मैं इस वक्ति इस कमरे में लेटा हूँ रात के बारा मजे हुए हैं और मेरे सामने मेरे साथ जीवन आगया और यही पार राय साथ ने लिखी है कि जब इंसार की मौथ होती है तो उसके जीवन के सारी फिल्म उसके सामने आ जाती है जो जो कर्म की हुटें को भी सामने आ जाते हैं और उन कर्मों के इसको गया सब्रिछता है क्या कहा मैंने, तुम्हारा कर्म ही तुम्हे सुख देने वाला है, तुम्हारा कर्म ही तुम्हे दुख देने वाला है, तुम्हारा कर्म ही तुम्हे दुख देने वाला है, सुनो मेरी बात, तुम लोग मैं कथा सुनते हो, क्या कभी कथा सुनकर कुस पामिल भी किया किसी ने दिश्यम पतंवा साथ जो बार ग्रम चाली थे, जिरूने शादी नहीं की और बचल के पूरे थे और उनको पूरा बर्दान था कि जब भी छोना शोना अपनी मर्जी से छोन सकते हो महाभार्त ने सूलों के उपर लेटे हुए है, तीर तीरों के उपर लेटे हुए है, तीरों परच्छली खूल से खत्वत है, जानने ने करते हैं। तो गर्वान कृष्ण उनके पास प्रूश्य ने कहा है, पिता मां कैसे हो। महालाज आप सब मुझे जानते हैं। ये हाँ मैं 100 सालग तक जानता हूँ के 100 साल तुम्हारा जीवर कैसा था, वो तो मुझे पता है 100 जीवर, 100 जीवर जानता हूँ। तू एक जणम और पीशे देख के jeu सामने फेलिम है कु देख रहा है 101 जणम देख पीछे क्या कर तो क्या देखता है के कांटे दाँ जाड़ी से साम को मार रहा है कांटे दाँ जाड़ी को साम से मार रहा है और 101 जणम के पाल उसको यह सजा मिली कि यह कर्म कर्म नहीं छोलेगा। मेरे साथ एक बात हुई, मैं आपको बदाता हूँ, अपनी में करता हूँ, मैं था दर्ण साला, मेरी पोस्टिंग थी, तो शर्धी का मस्वजण वहां ठर्णी में भीच असर्धी होती है, उधर करवाचे बान क्यां बड़े बच्चे मेरे पास नहीते, मैं बड़े राम से स्वया हूँ, तो मेरे यहाँ साथ लड़ा, बाथ बड़ा, यहाँ, सुपने में साथ लड़ा, और मैं चीक मार्त ओठ और यहां से बतली अपने बाद में, बड़ी मुश्कल से उत्रा लाइट आउन की, देखा साथ तो कोई है निए, और दुरते तक यह सम बंद है, मैं बड़ी तकलीफ, उस मक्त पी तकलीफ, लगाता तकलीफ तो बड़ी तकलीफ ही, हजूर मेरे पास पर गुल्याजी मारज तो मैंने अपना हाथ सुनाया, तुमी नो मुझे फ्रमाया है, बेटा सुन मेरे बात, तुम मेरे पास आता है, मेरे सुल्यार करता है, नाम भी सिन्न करता है, जो लोग, जो प्रानी, थोड़ा बहुत नाम का सिन्न करते हैं, गुरु का ध्यान करते हैं, और लेग निति का जीवन बितीज करते हैं, उनके बुरे करम जाथ को सोय सोय सुपने में कट जाते हैं, तेरा करम कट गया है, नहीं पास अभी है, और उनको भाया, जो बुरे लोग हैं, वो दुख अपने सुपने में लेते हैं, उनके दुख सुपने में उनको मिलते हैं, और शीवन में भी मि मेरे पास आने का तो मेरे साथ वाले मकान में जाजी साव रहते थे तो मैंने उपको कहा कोई साथ मेरा एक फून आएगा तो मैंने किसी जगा कह रही एक मैरे कार्ट वाले फून तब था निंग ये नाचीन सिक्टीनाइन की बात है 1979 की बात है 1989 तो जब में तुम्हें टेलीफून आये तो मैं एक पडूल पा कह दिया था तो थोड़ी देर बार, जर्शाम ने मुझे आवाज दी, तो मैं जी दौड़कर आओ, मैं का अले पापा यह चलीफून आ गया, चलीफून कहा था, उनकी सोई के आगे बड़ा बारी सांब, ऐसे, ऐसे खड़ा, और जानवर को भी पता है, यहां सांब होता है तो बड़ा श सांब अगर तावल को दांट मार्दोस के दांस बस जाते हैं, वो निकल नहीं सकते हैं, उसने नहीं कुछ भी किया, फिर मैं एक शत्र भेंकी, फिर में मर्गरीताफ देख ला, ऐसे देख ला है, मैंने फिर लच अपने हाथ में ली, तो मैं बाहर चला गया, मैं का अब क्या तू अब मेरे हाथ से मनने के लिए आए तो चल, चला गया, वो चल पड़ा, जैसे चला, तो मैंने लगा दी टांग और मार दिया, खत्त हो गया, लो, अंदर आया भाईक ने कहा, आपने बहुत बुड़ा किया, महराजी ने आ जाना तांग ने सांप मार दिया, ये त महराज, मैं उस दिन तो बात दे की, सेवा में लगे रहे, दूसरे दिन मैंने का पिताजी कहले मेरे साथ ऐसा हुआ, बहुत अच्छा हुए, उन्हें कहते माराज, बहुत अच्छा हुए बेटा, नहीं तो वो बच्चु को कारता, वो शत्रुबन के आया था, आपने एक के शत्रुबन को कल्यान कर दिया, दो बाते होगे, दो बाते होगे, मैंने साम को पूछा, बता, तू मेरे से मरने के लिए आया है, तो चल, उसने कहना मान लिया, मैं समझ गया कि आया ही कल्यान कर आने के लिए, मैंने मार दिया, मुझे मन पर कोई बोज नहीं पड़ा, मेर में नीयत सहाथ, मेरी नीयत उन्हें उसको मारने की नहीं थी। लेकिन करण में ने कहा का जो कदा मिर्ने के लिए तो चल जास अनल शुट गे कि मैरी बास समझेakesμεों कर्म में फर्क है, जहां नियत खराब है, वहां वो कर्म तुमारा बन जाएगा, जहां नियत तुमारी साफ है, तुमारा कर्म नहीं बनेता, मैंने उसको शत्रू नहीं समझा, मैंने उसकी आगया क्या पालन किया, उसको पूछा, कि तुने मेरे से मरना है तो चल, वो चल पड वो मेरी तरफ आया है यह नहीं मैंने मारता हूँ बात का समझी गया है मेरी बात को भर्त का पता है आपको आगया यह जगत है बाटिका करते हैं प्रानिया के गाम हाँ यह सिंसार क्या है दाता द्यार कहते है यह बाटिका है यह फूलों की क्यारी है जहां आकर तुम अपना अपना कर्ण होते हो कर्म नाश्रियों का कैसे होते हो अपने ख्याल से पहले तुमारे अंदर ख्याल पैदा होगा तब तुम कर्ण करोगे कोई भी सुख्त कम देख दो, तुम जैसा भीज भोगे वैसा ही फर्टों में मिलेगा, पुदत का असूल देख लो, पुदत का, एक खेत में मिर्च लादो, अलू लादो, बैंगर लादो, तुपी लादो, और करने के भीज भोगे, हर जो भीज तुमने भोया है, वही पॉ फूल लगा दो, तुरत्र के फूल का गिंदे का लगा दो, चुमेली का लगा दो, गुलाब का लगा दो, गुलाब का फूल के लेगा, चुमेली को चुमेली का फूल के लेगा, गिंदे को गिंदे का मिल के लेगा, क्या मतलू इसका है, तुमारा ख्याल जैसा है, वैसा ही पौदा बनेगा, वैसा ही पौदा बनकर तुम्हें शुक भी देगा और दुख भी देगा, इसलिए जे सिंसाल है, एए इंसान, तु अपने ख्याल से अपनी जिन्दगी को बना ले, इसलिए दिखा है, शिर सुन कल्पमस्तू, एए इंसान, हमेशा अपने ख्याल नेक रख बले रक, बलाई के रक, जो सित्य हैा, तुम सबसे पहरत अपने घर की बलाई करो, साओर दुनिया की बलाई को कहा कर सकते हों, एक सत्यूऔर में मेरे सत्चंग में में कहा रहा था, नेकर नहीं हुआ, नेरे कहने से कुछ नहीं हँआ, राधर ज्यादा बच गया देश, ब अर्मों में मठ गया, धेरों में मठ गया, कुछ नहीं हुआ, मैं तो चाहता था कि यह हो जाए, मेरे पास उनकी लिखन रहा है, मैं क्या कह रहा हूँ आपको, पहले अपने घर दो सुबार कुना लूँ, अब जो भी आते, देखा थी, सुबा से बेटा लूँ, क्या सुना, तो किसे भी लेना सका आपके हैं, और क्या सुना, कुछ की बात गो सुने नहीं, कोई रोता हुआया, कोई किसी दाज़ा सी आया, क्यों आए, क्या करन रहे, हमारा कर्म है, करंपर्धान है, नाम का पर्धान तो और अल्ला का बात है, वा कल साथ करुमदा के नाम कैसे जपन वो नाम है क्या? तो अब चले हुए नाम, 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 नाम कोई काजिन मुली नहीं है जागा मैंने, नाम देकर सुमिदानी लेनी पड़ती है इस इंसान की जीवन की इसलिए चेज़ने के हैं बात का, करते हैं आगे लोग काम आगे पड़ों कर्म के अनुसार इन के कांटे और फूल सब तो तुमने बोया है, उसी से तुमें सुथ मिलना है और उसी से तुमें तुथ मिलना है किसी को दोश मत दो, किसी को दोश नहीं दो मैं आपको एक बात ज़ता हूँ मैं छोटा था, जाप स्कूल में परते थे, तो मैंने गार के बागे एक छोटा सना ऐसे थड़ा बनाया भूआ था तो वही बोरी दाल लेने है वही पड़ते रहे ना, तो मैंने गाऊं में एक ताया जी में उनको बोलता था, ताया जी तो कभी-कभी, मैं हत्पन से ही खादम दीडिक, मैं आग बंद कर लेता था, उसने यह आ जाना है, ओए पाडू, और के दी पक्ती करने है तू, और की दी पक्ती करने चैने, त्गर बंद अजयी म Karen friend, मैं कर दो कि अगर मिदिन है कि अगर मिदा था करने हैं, और मेरो गयाना, मैं छोटा था, वो हस्ते थे, तो मैं मान लिखता था किजी बुदरूगे, कोई बात नहीं, लेकिन वो कॉम्मिनिस्ट क्या थे थे, वो कवान को नहीं मान थे, पढूए, मैं पल कर्स आगे आ गया, जु समयनिस्ट के मैं कॉलोगेत ड़ानुटे में काउं गया तो पत्र लगया, कोई बड़ींस्त की होगिया, मैं भी पुरूछ ड़ंच गया, को बाहर स्सेम्मिन स्यालिका रेकिया को उसको ऩाटिफिया, भाइख त्र लॕए उसको शो मैं उसको जानता था, उसके भाई मेरे साथ पढ़ते था। तब मैंने उसको देखा, उस ताया लीकूप। हायो रपातु मेने लुख लिया, हायो रपातु मेना बड़ा नयाई पीता, मिरगन्द है, बुन्रा प्यादा है। दुख में सिम्रन सब करें, सुख में करें न को, जो सुख में सिम्रन करें काहे को हो, कभी साब न का। मेरी बास आभी गए, श्रीर में कोई भी तकलीफ है, मेरे साथ मित्ती है, मेरे भी श्रीर में हूँ, यह श्रीर बड़ा, यह बहुत पुमित्तर है, इसके साथ थोड़ा सा भी दुरुद्र हो गया, तो कोई तकलीफ आएगी, मैं गड़ में था, कुछ में नहीं था, ना दो पाहूं मिचला, मैं अपना अंदर से लेने गया, मबाईल लेने गया, तो जैसे ही मुने दगा मैं तहाँ अपर गिर गया, बुर इतरा से गिरा, आप उठने के कोशिच की नहीं से ला, टेलीफून बड़ी मुश्कत से उठाय अपने कोटे को टेलीफून गया, बेटा मैं गिर गया, जली नीचे आओ आया, उन्हें कला उठाने को शिकिती नहीं उठिया, मैं फिर मिस्टी को बलाया, तो दोन्यों ने ठाकी तो मेरे ख़ड़ाने हो जगा, दो दिन के बाद एशोग बेटे का टेलीफून गया, कैंते महलाज कैसे गिरे, मैं कहा जिसमें गिराए है, आप ही आकार उठाएगा मुझे, मैं यहीं बोना था ना, जिसमें गिराए मुझे को आकार उठाएगा वही मुझे, और होस्पिटल गे, बिल्कुल बिट रहा, चोट लगी निक्न मैं चीग हो गया, आपके सामने बैठा कर्म, मेरा कर्म करता, कैसे किता, कैसे किता, मैं कैसे नितुखी हुआ, मैंने सोचा, गिरावे महाराजी के फुर्टो के आगे, तो सामने फुर्टो, वाँ मेरे गुरू महाराजी, आपने तो कमाल कह दिया, अगर ये कहीं एक्सिदेंट बाहर हो जाता, कहीं बाहर चोट लग जाती, कारी में बेठे के एक्षिडेंट हो जाता, कुछ भी हो सकता था, तो हमने तो घर कर भी कार दिया, हो, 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 बुले, तेरी बहुत जायकार हो जाये, क्या है कोई बढ़न दिया, क्या कहा मैंने, मैं कोई दुख नहीं मानूँ, और दाज़कर में चल देला गया, मैं देला मैंने, उसको मानो, हमारा बाप है, हमारा बाप्व हमेशा हमारे साथ है, बेठे ने आपको शब सनाया, जो पिछले हैं पेयारे से, बटकते, दर्बदर फिडते, तो मटकते हो, कभी कही कई, कभी कई, नाम लिया हुआ है, फिर भी नाम निले लिनाज़क तक कहाँ बोलते हैंे। उनकी रास्तः है जाएं मुंत्र में जाएं। पूरतौा जाये। बुत्वर्ण में जाओगे मत्तर तर पॉलृद्रेखो जो भॉट तो सुनुगी इसमाँ पूस्यों के मा कोई बानी तो तुम्हें मिलेगी, को रास्ता बताने वाला बिठा है वहाँ और कहा है, कुछ मी नहीं क्या कहा हमेने खुदा, उर्णाम को मंदर में बंद कर देया अल्ला को मज़ब में बंद कर दीया जाओ, वहां जाके उसे बात करो क्या कहता है वसुर्दोर की बात ए इंसान मेरी बात को गौर से शुनना तुम पांच तर्थब के पूर्ण इंसान हो तुम्हारे में पांच तर्थब पूरे हैं तुम एक विट्टी की बूर्थी के आगे कि उसे जिकाते हो तुम महान हो उसको तो आदमी में बनाया तुम्हें मेरे मालकी में बनाया जिसको मालकी में बनाया वो बड़ा हुआ का जिसको आदमी में बनाया वो बड़ा हुआ कहां से फूर्थे फिरते हो उसको तुम मैं बहुत उची बात कर दी है बात को समझेव, बड़े दर्द से बात करना हूं, तुम पूर्ण होकर मिट्टी के आगए से चुका रहे हो, तुम मुझकों क्यों लिए जार करते हैं, वो तुम्हारी सुनेगा, वो पूर्थी नहीं सुने, वो सुनता है, करके देख रो, लेकिन सचे दिल से करके देखो, तुम्हारी बात हो जाएक, ये तजर्बा बता रहा हूं, ये वाप अफ एजी की स्टेज है, ये कप्पे मारने वाली नहीं है, ये सत्त का स्थान है, सत्त का स्थान, इसलिए दर्द दिल से कह रहा हूं, ए इंड संत मत बटक, तेरा बान तेरे अपने घट में है, और दिख दिया, हमारा यार है हम में, नमन को इंतिजा लेकिया, कल मैं बताओंगा के वो तुमारे अंदर कैसे है, अपने स्टानल हमपाटी करना, क्योंके आज वाजे बन करना है, कल खुरूंगा, पूरा, आगया, जो ठगेगा, बैठ चागा जाएगा, निसन्देया, प्रेमी जनहीं पाते हैं, प्रेम के पहूल सबर। अगर तुम किसी को ठगोगे, तुम मिठगे जाओगे, तुम किसी को चोरी करोगे, तुमारी को चोरी हो जाएगे, लेना देना है, इजद करोगे, इजद मिलेगे, गाली देगो, गाली मिलेगे, शुप दोगे, शुप मिलेगा, दुप दोगे, दुप मिलेगा, धन दोगे और भी द्धन मिलेगा, क्या करा मैंने, ये संसार लेने-देने का है? कि इस साथ से दे दो, इस साथ से ले लो, मिलेगा. अपने जीवन को देखो. गुरिये को छोड़ो देखो, अपने आपको देखो, तुम ने आज तब क्या किया? ज़र किस मन के खेल में पढ़े रहे, क्या काम हैं, बाकी छोड़ो सारा काम, ए इंसान, अगर पूजा करनी है, अगर अबादत करनी है, अगर उस मालिक को जाद करना है, तो जब आँख बंद के अपने अंदर देख ले, तुम्हें बता लग जाएगा किस के साथ मिलना है, आँख, कान, मुख बंद कर, तीनों बं अब सम्झे गए, यह जो कहा है, या चुमा यह बाल खेजाना जो खोजे सो पाए, तुम्हारे अंदर है सब कुछ, जो पाउं से लेकर सिर्टक शाया हुआ है तुम्हारे अंदर, लेकिन तुम्हें उसका ख्याल ही नहीं करते, तुम्हें करते, फिर क्या है, फिर दुख ह पिर दुख आएगा, कोई रोक नहीं सकता, बात समयें? चाहे कोई पूशा करो, चाहे कुछ करो, जो दुख है, वो आएगा, सुख का बतला सुख में मिलेगा, और दुख का बतला दुख में मिलेगा. मेरे पास फुलो में दिखता और कह देता हूँ, जिसमें बाबाप की सेवा नहीं ना की, वो दुनिया में खाली डेड है, तुम्हारे घर में है बगवान, तुम्हारे घर में फिर्मा है, तुम्हारे जन्न देने वाला, तुम्हारे घर में विश्मु है, तुम्हारा पालन क अपने करनी आप भरनी पड़ती है संसार में करनी आप उखाया करते ही हैं चूल सब तो अपनी करनी आप भरने आपके कर्म का फ़ल दूसरा शेर नहीं कर सकता तो मर्जी कर दो ना पत्नी तुमारा साथ देगी ना पच्चे तुमारा साथ देंगे ना कोई और साथ देगा तुम्हारे श्री इकार्नु किया हुए तुम्हे ही भोगना पळेका। हाँ, अगर तो तुम्हें तुम्हें किसी मातप्रिता की सेवा की हुई है, तो तुम्हारी भी सेवा हो जाएगी। नहीं को बच्चे कहेंगे। मैं दुनिया देखी है, मैं जाता हूँ बाहर, मिलता हूँ, आज ही मिला, वो माता है काई मेरे पालों में से रहते रोने हैं, रहता हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ, कोई कुछ ने कर सकता, संद ने कर सकता, संद तुम्हें क्यान दे सकता है, संद तुम्हें जीने का राज बता सकता है, संद तुम्हें रास्ता बता सकता है, तो संद कौन, कौन संद भी कौन, जो अपने अंदर प्रताश में रहता है, तो संद है, जो तन मन अलातों से आगे रहता है, बहुत कहना है उसका महां से आकर बीचे वो आपको कुछ कहता है, वो संत होता है, जो तुमारी पॉकट पर तरफ देखता है, ऐसे का नहीं के नितुते, नहीं के नितुते, नहीं के नितुते, वो संत नहीं हो सकता, संत किसी का नहीं खात यह भी बिटा लेता हूं, क्या कहा है मैंने, संथ तुम्हें ग्यान देने के लिए बैठा है, वो तुम्हारे माग देखने के लिए बैठा है, वो तुम्हारे दुख दूर करने के लिए बैठा है, वो तुम्हें राज जिन्दगी बताने के लिए बैठा है, उसका लाब उठालो, वो तुमारे लिए है, बात समय गए, वो तुमारे लिए आते हैं संत, और किसी के लिए, वो तुखियों के लिए आते हैं, अमीरों से क्या लेना उन्होंने, जो अमीरों से ज्यादा मिलते तुलते हैं, उनके पास संत मत नहीं होता, यह भी बता रेता हूँ आपको क्या कहा मैं देखता हूँ, ऐसे संतों को भी मैं देखता हूँ, आगे बोड़ा, जिस बरम में तू पड़ा, औरों की बातें छोड़ दे दाता ज्याल मेरे सद्गुरु को लिखते हैं, तुम्हें क्या भरम पड़ गया, दूसरों की बात छोड़, पापा ने कुछ किया तो उसको अपना कर्व भोगने दे, क्या खा मैंने, मेरे सद्गुरु की एक बात चनाता हूँ आपको, इतने सत्वादी थे, एक बार वो अगा रोटी खाला, कयते है, मैं चूट बोला, मैं खाके आया, अपनी जान मचानी सि, मैं खाके पापा मैं रोटी दी खाने, तो घर बाद किती मिलके चले गया, ओथो निकलके पूल जाके एक टाफे रोटी कहा नागा है, उसरे पुशा, काने काने पापा को निए खाती कहते नहीं गया हूँ, उस वजे को अख़नी सी, अंतने को गाले कार देती। बात आई चेले के खाना खा लिया। वह आदमी देखने के पिता को बताया के फुकीर ताभे पर उची खाता था जहां आपको मिल कर गया। क्या कारण है। पिता को बताला के, जब जबारा गहे, मेरे दादा में पुछ अपहला दासर के, तुम मेरे का रोटी की उन्हें खा दी। तुम ताभे ने क्यों खा दी। सची का, गरे पिता जी बात ये है, मैं आपके घर की रोटी नहीं खा सकता था। क्यों? आप करते हैं रेलवे में पुलिसाप, कंश्टे में रेलवे के सपाई थे। आपको वहां हिस्सा मिलता है, रिष्वत मिलती है, तो आपकी रिष्वत का खाना मैंने खा सकता था। क्या का था। पिता को भी बता दिया। ये सत्वादी सतान है बाबा पीर का, महां से बोर रहा हूं आपके लिए। इतना कठोड तब, पिता को भी कह लिए के मैं तुबाने गर का खाना नहीं खाया। अपनी करनी आप पर, या कहा मैंने आगे पड़ा। काम में लग अपनी कर ले, करम निजयन फूल सबर। या ज़िए तुअ अपने काम कर, बाग्यों की बात छोड़। अपने काम को अपने मतलता बना ले बास तनू दोटियां दी बात को ही निए। बात सम्ड़ी है। जबसे अजूर महाराज ने सत्संग में ये बात स्वाइब बात है। मैंने एकवार बना बंद कर दिया। मैंने एकवार बंद कर दी। मैं कजे, दुनियों को मैंने क्या देना। अफ़ार में कोई गाले है जानी। टीवी बंद कर दिया लेखना। वहां इतने मर गए, वहां इतने मार दिये गए, वहां एक्सिजन्ट हो गया, वहां यह हो गया, क्या है, बंद कर दिया असल कुछ, अपने काम में लग गए, अपना काम क्या है, अपना आप पैचानों कहा किसी का नेग न माना, तुमने अपने आपको देखे, गुरु से अगया लेलो, रास्ता लेलो, और अगया चलो, फिर वो तुमारा ख्याल खुद करेगा, तुम उसके हो जाओ, इस दिये पुर्भाणी में कहा, ये तू मेरा हो रहे है, सब जग ते उसके हो जाओ, वो है, कैसे हैं वो कल बतादे देखे, आगे चलो, रादसौमी नाम भज, जगड़ों से पाचे कर रह सदा, जो नहीं समझा तो पड़ना, लिखना होगा खूर सब, अगर दादा सौमी नाम, चुट जा दादा सौमी नाम के साथ. और भके तुनिया भूजे, अगर तुझे नहीं करेगा तैं पढ़ रहा साथ, तूल है. क्या पर नहीं पर नहीं पर नहीं पर्या, अपने अपनें में पर्या यह अपने म Despite आंप नहीं पर्या और उन्हों मैं पर्या थिएृ। इनके मनों काम नब कूरी हो जाए, इनके तुक दूर हो जाए, इनके मन को शांती बिले, इनके गरों में शांती पैदा हो, एकता पैदा हो, प्यार पैदा हो, आप सब सुखी रहो, इसी के साथ आज का सबसे बसना अपर करता हूँ, आप सब को बहुत बहुत प्यार बढ़ा रादा स्वामी, रादा स्वामी, रादा स्वामी.